नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। मुंशी प्रेमचंद का एक प्रसिद्ध निबंध है sahitya ka uddeshya। आज हम इसकी व्याख्या पढ़ रहे हैं। तो यह मेरा इसका दूसरा भाग है क्योंकि पहला लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो गया था। आइए हम देखते हैं sahitya ka uddeshya का दूसरा भाग। इसमें मैं पूरे सभी जितने भी पंक्तियां हैं सबको मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है, तो परीक्षा की दृष्टि से यह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए आज हम देखते हैं दूसरा भाग। अब तो हमें उस कला की आवश्यकता है जिसमें कर्म का संदेश हो। अब तो हजरत इकबाल के साथ भी कहत, हम भी कहते हैं। तो मतलब ऐसी कला बेकार है जो हमारे अंदर कोई रुचि जागृत ना करे, जो हमारे मानसिक शांति ना शांति ना पैदा करे। तो इकबाल नाम के जो बहुत बड़े शायर हुए हैं, यहाँ पर उन्होंने जो लिखा है उसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, सिर्फ उसका अर्थ बता देता हूँ। <clears throat> अर्थात अगर तुझे जीवन के रहस्य की खोज है तो वह तुझे संघर्ष के सिवा और कहीं नहीं मिलने का। सागर में जाकर विश्राम करना नदी के लिए लज्जा की बात है। मतलब यदि तू जीवन का रहस्य समझना चाहता है तो तुझे संघर्ष करना पड़ेगा। जैसे जो नदी है, नदी का उद्देश्य ये नहीं होता कि वह सागर में जाकर विलुप्त हो जाए। यदि ऐसा है तो वह नदी के लिए लज्जा की बात है, वह अपने अस्तित्व को समाप्त करना नहीं चाहती। जैसे कोई पक्षी है, पक्षी क्या कहता है, आनंद पाने के लिए मैं घोंसले में कभी नहीं, कभी बैठता नहीं, कभी फूलों की टहनियों पर, कभी नदी तट पर होता हूँ। मतलब यदि आपको, यदि किसी पक्षी को आनंद प्राप्त करना है तो वह घोंसले में कभी नहीं रहेगा, वह कभी फूलों की टहनियों पर जाकर बैठ जाता है और कभी नदी तट पर होता है। मतलब जीवन में आपको विभिन्न चीज़ों को फेस करना पड़ेगा। जैसे बशीर बद्र नाम के एक बहुत बड़े शायर हुए हैं, उन्होंने भी कहा है, परखना मत परखने में कोई अपना नहीं रहता, किसी भी आईने में देर तक चेहरा नहीं रहता। परखना मत परखने में कोई अपना नहीं रहता, किसी भी आईने में देर तक चेहरा नहीं रहता। बड़े लोगों से मिलने में हमेशा फासला रखना, जहां दरिया समंदर से मिला दरिया नहीं रहता। मतलब खुद के अस्तित्व को भुलाकर आपको ऐसा कुछ नहीं करना है, बल्कि आपका अस्तित्व भी महत्वपूर्ण है। अतः हमारे पथ में अहमवाद अथवा अपने व्यक्तिगत दृष्टिकोण को प्रधानता देना वह वस्तु है जो हमें जड़ता, पतन और लापरवाही की ओर ले जाती है। और ऐसी कला हमारे लिए न व्यक्ति के रूप में उपयोगी है और न समुदाय के रूप में। तो जो व्यक्तिवादी कला है, जो व्यक्तिगत कला है, जो व्यक्ति जिसमें ईगो है, जिसमें घमंड है, और जो वह केवल अपने व्यक्तिगत दृष्टिकोण को प्रधानता देना चाहता है, जिसे समाज से या राष्ट्र से या व्यक्ति लोगों से अनुभव कोई मतलब नहीं है कि उसकी कला का अथवा साहित्य का लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, समाज पर क्या प्रभाव पड़ेगा, राष्ट्र पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ऐसा साहित्य क्या करता है, हमको जड़ता की ओर लेकर जाता है, पतन की ओर लेकर जाता है, लापरवाही की ओर लेकर जाता है। और ऐसी कला न तो व्यक्ति के लिए उपयोगी है और न ही समुदाय के लिए।
मुझे यह कहने में हिचक नहीं कि मैं और चीज़ों की तरह कला को भी उपयोगितावाद की तुला पर तौलता हूँ। उनका कहना है कि कला भी उपयोगी होनी चाहिए। तो मुंशी प्रेमचंद जी का दृष्टिकोण यह है कि कोई भी कला अथवा साहित्य उपयोगी होनी चाहिए। निसंदेह कला का उद्देश्य सौंदर्य वृत्ति की पुष्टि करना है और वह हमारे आध्यात्मिक आनंद की कुंजी है, पर ऐसा कोई रुचिगत मानसिक तथा आध्यात्मिक आनंद नहीं जो अपनी उपयोगिता का पहलू न रख-, न रखता हो। तो उनका कहना है कि ठीक है, साहित्य का उद्देश्य हमारे सौंदर्य बोध को जागृत करना है, हमको आध्यात्मिक आनंद प्रदान करना है, लेकिन ऐसा कोई भी सौंदर्य बोध अथवा आध्यात्मिक आनंद ना हो जिसमें उपयोगितावादी दृष्टिकोण ना हो। मतलब उसका उपयोगी होना भी जरूरी है, न केवल हमारे अंदर सौंदर्य बोध जागृत करे, हमें प्रसन्न करे, सौंदर्य के प्रति हमारे अंदर रुचि जागृत करे, आध्यात्मिक आनंद प्रदान करे, बल्कि इसके अलावा कला अथवा साहित्य का उपयोगी होना भी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आनंद स्वतः एक उपयोगिता युक्त वस्तु है और उपयोगिता की दृष्टि से एक ही वस्तु से हमें सुख भी होता है और दुख भी होता है। तो आनंद वास्तव में किस पर आधारित है? उपयोगिता पर आधारित है। जैसे हम कोई वस्तु खरीदते हैं, जैसे कोई मोबाइल खरीदते हैं, उससे हमको आनंद प्राप्त होता है, लेकिन मोबाइल क्या है? तो यहाँ आनंद भी क्या हो गया, एक उपयोगिता वस्तु हो गया, उपयोगिता युक्त वस्तु हो गया। लेकिन एक ही चीज़ से किसी व्यक्ति को खुशी भी मिल सकती है और किसी को दुख भी हो सकता है। एक ही वस्तु कभी हमारे लिए सुखकारी भी हो सकता है और एक ही वस्तु हमारे लिए हमको दुख देने वाला भी हो सकता है। जैसे कि आसमान पर छाई लालिमा निसंदेह बड़ा सुंदर दृश्य है। जैसे आसमान पर जब लाली छा जाती है हमको बहुत ही सुंदर लगता है, लेकिन परंतु आषाढ़ में अगर आकाश पर वैसी लालिमा छा जाए तो वह हमें प्रसन्नता देने वाली नहीं हो सकती। उस समय तो हमें आसमान पर काली घटाएं, काली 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 घटाएं देखकर ही आनंदित होते हैं। मतलब जैसे आसमान में अब जैसे बर-, बरसात का दिन है, अब बरसात में बिल्कुल धूप निकली हुई है, आसमान लाल दिखाई दे रहा है, तो क्या हमको खुशी होगी? बल्कि बरसात के दिन में यदि काली काली घटाएं छा जाती हैं तब हमको बहुत ही हमारा मन आनंदित हो जाता है कि अब बारिश होने वाली है। लेकिन फूलों को देखकर हमें इसलिए आनंद होता है कि उनसे फलों की आशा होती है। <clears throat> फूलों को देखकर लगता है कि बाद में इसमें फल भी खिलेंगे। प्रकृति से अपने जीवन का सुर मिलाकर रहने में हमें इसीलिए आध्यात्मिक सुख मिलता है कि उससे हमारा जीवन विकसित और पुष्ट होता है। मतलब यदि हमारा जीवन प्रकृति के साथ एकाकार हो गया, प्रकृति के साथ हम सामंजस्य स्थापित कर लेते हैं, तब हमको आध्यात्मिक सुख प्राप्त होता है, क्योंकि प्रकृति के माध्यम से हमारा जीवन पुष्ट होता है, विकसित होता है, पुष्पित और पल्लवित होता है। क्योंकि प्रकृति का जो नियम है, जो विधान है, वह क्या है? प्रकृति का विधान वृद्धि और विकास है। मतलब प्रकृति का मूल गुण क्या है? वृद्धि होना, विकास होना। और जिन भावों, अनुभूतियों और विचारों से हमें आनंद मिलता है, वे इसी वृद्धि और विकास के सहायक होते हैं। तो हमारे जीवन में भी हम कैसे आगे बढ़ते हैं, हमारी चेतना कैसे जागृत होती है, हम कैसे आगे बढ़ते हैं अपने जीवन में, कि जिन भावों और अनुभूतियों और विचारों के माध्यम से हमें आनंद प्राप्त होता है और उसी आनंद के माध्यम से हमारा जीवन विकसित होता है, पुष्पित होता है, पल्लवित होता है।
कलाकार अपनी कला सौंदर्य की दृष्टि करके परिस्थिति को विकास के उपयोगी बनाता है। मतलब कला के माध्यम से कलाकार क्या करता है, एक सौंदर्य परक दृष्टिकोण जागृत करता है और परिस्थिति को क्या है, विकास के उपयोगी बनाता है। मतलब ऐसी परिस्थिति उत्पन्न करता है अपनी कला के माध्यम से कि लोगों में विकास होता है, नैतिक, सामाजिक, आध्यात्मिक विकास होता है। परंतु सौंदर्य भी और पदार्थों की तरह स्वरूपस्थ और निरपेक्ष नहीं, उसकी स्थिति भी सापेक्ष होती है। लेकिन सौंदर्य भी क्या होता है, स्थिति सापेक्ष होता है। सौंदर्य बोध भी क्या है, स्थिति पर निर्भर करता है। जैसे एक रईस के लिए जो वस्तु सुख का साधन है वही दूसरे के लिए दुख का कारण हो सकती है। एक रईस, एक अमीर आदमी सुरक्षित सुरम्य उद्यान में बैठकर जब चिड़ियों का कलगान सुनता है तो उसे स्वर्गीय सुख की प्राप्ति होती है। परंतु एक दूसरा सज्ञान मनुष्य वैभव की सामग्री को घृणिततम वस्तु समझता है। जैसे दो अमीर व्यक्ति हैं, एक अमीर व्यक्ति बगीचे में बैठा हुआ है, चिड़िया चहचहा रही है, देख रहा है, बहुत ही मजा आ रहा है, सुंदर लग रहा है उसको। एक दूसरा अमीर व्यक्ति वो क्या सोच रहा है, ये कैसा व्यक्ति है, कभी इसको अपना बिजनेस को बढ़ाना चाहिए, अपने दुकान में रहना चाहिए, उधर ध्यान देना चाहिए, तो यहाँ पर बैठकर चिड़ियों को चहचहाते हुए देख रहा है, इससे क्या फायदा होगा इसको, एक रुपया भी तो नहीं मिलेगा इसको। तो देखिए, एक को उसमें मजा आ रहा है, एक को उसमें आनंद प्राप्त नहीं हो रहा है। बंधुत्व और समता, सभ्यता तथा प्रेम सामाजिक जीवन के आरंभ से ही आदर्शवादियों का सुनहला स्वप्न रहे हैं। मतलब जो आदर्शवादी रहे हैं, जो हमारे पुराने ऋषि मुनि साधु संत हुए हैं, दार्शनिक हुए हैं, विचारक हुए हैं, उनका क्या कहना है, बंधुत्व की भावना होनी चाहिए, लोगों में समता की भावना होनी चाहिए, कोई छोटा बड़ा गरीब अमीर नहीं होना चाहिए, सभ्यता विकसित होनी चाहिए, जीवन में प्रेम होना चाहिए। यह उनका एक सुनहला स्वप्न रहा है। एक ऐसे आदर्श परक समाज की स्थापना करना चाहते हैं जिसमें सभी अच्छा हो। जो धर्म प्रवर्तक हैं, जो बड़े बड़े धार्मिक लीडर, आध्यात्मिक जो लीडर हुए हैं, धर्म के प्रवर्तक हुए हैं, जैसे गौतम बुद्ध हैं, महावीर जी हैं और बड़े बड़े जो हुए हैं पैगंबर वगैरह हुए हैं, इन्होंने धार्मिक, नैतिक और आध्यात्मिक बंधनों से इस स्वप्न को सच्चाई बनाने का सतत किंतु निष्फल क्रिया है। मतलब जितने भी बड़े महान लोग हुए हैं, उन्होंने प्रयास किया है कि समाज में बंधुत्व और भाईचारा की भाईचारा उत्पन्न हो, लोग समान हो, समता की भावना हो, सभ्यता विकसित हो। लेकिन जैसे कि महात्मा बुद्ध, हजरत ईसा, हजरत मोहम्मद आदि सभी पैगंबरों और धर्म प्रवर्तकों ने नीति की नींव पर इस समता की इमारत खड़ी करनी चाहिए, पर किसी को सफलता ना मिली और छोटे बड़े का भेद जिस निष्ठुर रूप में आज प्रकट हो रहा है शायद कभी नहीं हुआ। तो मुंशी प्रेमचंद जी इस बात पर बहुत ज़्यादा खेद व्यक्त करते हैं कि हमारे जितने भी प्राचीन ऋषि मुनि और बड़े बड़े पैगंबर साधु संत जो हुए, उन्होंने क्या किया, बहुत ज़्यादा प्रयास किया एक समतामूलक समाज की स्थापना करने के लिए, जहाँ पर कोई छोटा बड़ा गरीब अमीर ना हो, जातिगत भेदभाव ना हो लोगों में। लेकिन वे सफल नहीं हो पाए, क्योंकि आज भी ये सारी विषमताएं हैं, जो विसंगतियां हैं हमारे समाज में आज भी विद्यमान हैं। तो उनका कहना है कि कुछ नया चीज़ करना पड़ेगा हमको समतामूलक समाज की स्थापना के लिए, जिससे ऐसे मार्क्सवादी का जो लक्ष्य है, साम्यवादी समाज की स्थापना करना, शोषण मुक्त समाज की स्थापना करना। उनका कहना है आजमाए को आजमाना मूर्खता है। जिस चीज़ को हमने आजमाया हुआ है, हमारे साधु संतु ऋषि मुनियों ने, पैगंबर ने, हमारे जो बड़े बड़े महात्मा हुए हैं, धर्म धर्म प्रवर्तक हुए हैं, उन्होंने जो आजमाया हुआ है, तो उसके अनुसार क्या हुआ है, इस कहावत के अनुसार यदि हम अभी धर्म और नीति का दामन पकड़कर समानता के ऊंचे लक्ष्य पर पहुंचना चाहें तो विफलता ही मिलेगी। जब इतने बड़े बड़े लोग असफल हो गए, धार्मिक और नीतिपरक जो लोग हुए हैं जिन्होंने हमको ज्ञान दिया, जब वो लोग असफल हो चुके, तब यदि हम समतापरक समतामूलक समाज की स्थापना करना चाहते हैं तो हमको यदि हम ऐसा करते हैं तो हमें भी असफलता ही हाथ लगेगी। क्या हम इस सपने को उत्तेजित मस्तिष्क की सृष्टि समझकर भूल जाएं? तब तो मनुष्य की उन्नति और पूर्णता के लिए कोई आदर्श ही बाकी न रह जाएगा। तो क्या यदि हम ये समझें कि हमारे हमारे प्राचीन इतने बड़े बड़े लोग जब असफल हो चुके हैं तो हम भी असफल हो जाएंगे, तो क्या हमको इसको छोड़ दें कि हमारा यह आदर्श को हम समाप्त कर दें कि भाई हमको समतामूलक समाज नहीं चाहिए? इससे कहीं अच्छा है कि मनुष्य का अस्तित्व ही मिट जाए। यदि हम इस आदर्श को छोड़ देते हैं तो मनुष्य का मनुष्य कहलाने योग्य कुछ बात नहीं रह जाती, इसलिए मनुष्य का अस्तित्व ही समाप्त हो जाना चाहिए। जिस आदर्श को हमने सभ्यता के आरंभ से पाला है, जिसके लिए मनुष्य ने ईश्वर को जाने कितनी कुर्बानियां की है, जिसकी परिणति के लिए धर्मों का आविर्भाव हुआ, मानव समाज का इतिहास जिस आदर्श की प्राप्ति का इतिहास है, उसे सर्वमान्य समझकर, एक अमिट सच्चाई समझकर हमें उन्नति के मैदान में कदम रखना है। ठीक है, कोई बात नहीं कि हमारे प्राचीन साधु संत और धर्म प्रचारक इस क्षेत्र में असफल हो गए, समतामूलक समाज की स्थापना नहीं कर पाए, शोषणमूलक समाज की स्थापना नहीं नहीं कर पाए, धर्म और जाति के संबंध में लोगों में जो ऊंच नीच की भावना है उसको वे दूर नहीं कर पाए, लेकिन इसी के कारण हमारा धर्म का आविर्भाव हुआ था। इसी उद्देश्य को लेकर सभी धर्मों का आविर्भाव हुआ था समतामूलक समाज की स्थापना के लिए। तो इसके लिए हमको जिन आदर्शों की प्राप्ति के लिए उन्होंने प्रयास किया उसको एक सच्चाई समझकर हमको नए सिरे से इस पर प्रयास करना होगा। हमको समतामूलक समाज की स्थापना करनी होगी। हमें एक नए संगठन को सर्वांगपूर्ण बनाना है जहां समानता केवल नैतिक बंधनों पर आश्रित न रहकर अधिक ठोस रूप प्राप्त कर ले। हमारे साहित्य को उसी आदर्श को अपने सामने रखना है। तो हमको इस प्रकार के साहित्य का सृजन करना है ताकि हम एक समता परक समतामूलक समाज की स्थापना कर पाएँ, हम साम्यवाद की स्थापना कर पाएँ, जहाँ पर कोई शोषक ना हो, कोई शोषित ना हो, किसी का शोषण ना हो। तो इसलिए हमको इन नैतिक और धार्मिक जो हमारे जो हम, हमारे साथ जो हमको उद्देश्य है जो हमारे पास, इससे ऊपर उठकर हमको ऐसे साहित्य का सृजन करना है।
इस आदर्श को रखकर हमको साहित्य का सृजन करना है ताकि हम ऐसे समाज की स्थापना कर पाएँ। क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ, जो प्रगतिशील जो साहित्य है वह मार्क्सवादी विचारधारा पर आधारित है। और मार्क्सवाद क्या होता है? राजनीति के क्षेत्र में जो मार्क्सवाद है, साहित्य के क्षेत्र में वही प्रगतिवाद है। और मार्क्सवाद का क्या उद्देश्य है? साम्यमूलक समाज की स्थापना करना, समतामूलक समाज की स्थापना करना, जहां पर ना कोई शोषित हो, जहां पर ना कोई शोषक हो। हमें सुंदरता की कसौटी बदलनी होगी। अभी तक यह कसौटी अमीरी और विलासिता के ढंग की थी। हम उन्हीं चीज़ों को सुंदर समझते थे जो अमीर लोग प्रयोग में लाते थे, जो विलास के जो ढंग थे, रहन सहन थे। हमारा कलाकार अमीरों का पल्ला पकड़े रहना चाहता था, उन्हीं की कद्रदानी पर उसका अस्तित्व अवलंबित था और उन्हीं के सुख दुख, आशा निराशा, प्रतियोगिता और प्रतिद्वंदिता की व्याख्या कला का उद्देश्य था। इसके पहले जो हमारे साहित्यकार थे, जो कलाकार थे, वे क्या राजाओं के आश्रित रहते थे, अमीर लोगों के आश्रित रहते थे, इसलिए उसका अस्तित्व उनके ऊपर आधारित था, उनके सुख दुख पर, उनके आशा निराशा पर, रईसों के आशा निराशा पर आधारित था। और उनके, उनकी जो आपस में जो कंपटीशन होता था, जो भावना थी प्रतियोगिता और प्रतिद्वंदिता की, उसी की व्याख्या करता था, उसी की वर्णन करना उसका उद्देश्य होता था। उसकी निगाह अंतःपुर और बंगलों की ओर उठती थी। मतलब उसके साहित्य में किसका वर्णन होता था? जो रईस लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, उनकी विलासिता का, उनके घरों का, उनके बंगलों का वर्णन किया जाता था कि उनके घरों में क्या चल रहा है, उनके बंगले कैसे हैं, इस तरह विलासितापूर्ण जीवन में व्यतीत कर रहे हैं। झोपड़े और खंडहर उनके ध्यान के अधिकारी न थे। तो उनका ध्यान, जो साहित्यकार और जो कलाकार थे, जो कवि थे, उनका ध्यान गरीबियों, गरीबों की ओर नहीं जाता था, उनके झोपड़ों की ओर, उनके खंडहर की ओर उनका ध्यान नहीं जाता था। उन्हें वह मनुष्यता की परिधि के बाहर समझता था। वह उन्हें इस लायक ही नहीं समझता था कि उसका साहित्य में चर्चा हो, उनको मनुष्य ही नहीं समझता था। और कभी इन गरीबों की चर्चा भी करता था तो उनका मजाक उड़ाने के लिए कि देखो ये जो ग्रामीण व्यक्ति है, उस ग्रामवासी की देहाती वेशभूषा और तौर तरीके पर हंसने के लिए वह उनको अपने साहित्य में शामिल करता था, हंसी मजाक के लिए। उसका सीन का अब दुरुस्त ना होना, मतलब उसका पहनावा अच्छा नहीं है, उसका उच्चारण शुद्ध नहीं है, उसकी वेशभूषा देहाती है, या मुहावरों का गलत उपयोग उसके व्यंग विद्रूप की स्थायी सामग्री थी। जो ग्रामीण व्यक्ति है ना तो वह ढंग से कपड़ा पहन सकता है और ना ये ढंग से अपनी बात रख सकता है। तो इस प्रकार वह उनका प्रयोग अपने साहित्य में करता जरूर था, लेकिन वह केवल मजाक के रूप में, हंसी मजाक के लिए उसका प्रयोग करता था। वह साहित्य कोई उनके जो दुख दर्द हैं, जो पीड़ा है, जो विसंगति है, जो उनके जीवन की विडंबना है, उनको वह अपने साहित्य में स्थान नहीं देता था, बल्कि केवल उन्हें हंसी मजाक के लिए, व्यंग के लिए प्रयोग में लाता था।
वह भी मनुष्य है, उसके भी हृदय है और उसमें भी आकांक्षाएं हैं। यह कला के कल्पना की बाहर की बात थी। तो उस तरह उस समय का जो साहित्यकार था, जो कवि था, वह सोच भी नहीं सकता था कि वे गरीब लोग भी मनुष्य हैं, उसके अंदर भी हृदय है, उसके अंदर भी आशाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, भावनाएं हैं, फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं। तो यह कला के कल्पना के लिए बाहर की बात थी। वह सोच भी नहीं सकता था कि इसको मैं अपने साहित्य में स्थान दूंगा। कला नाम था और अब भी है। कला किसका नाम है? संकुचित रूप पूजा का, शब्द योजना का, भाव निबंधन का। उसके लिए कोई आदर्श नहीं है, जीवन का कोई ऊंचा उद्देश्य नहीं है। भक्ति, वैराग्य, अध्यात्म और दुनिया से किनारा कशी उसके सबसे बड़ी कल्पनाएं हैं। तो ऐसा कवि कैसा था? ऐसे कवि की कला का उद्देश्य क्या था? रूप पूजा, मतलब सौंदर्य का वर्णन करना, लोगों की विलासिता का वर्णन करना, शब्द योजना, भांति भांति के अलंकारों का प्रयोग करना, भावों का निबंधन करना, ऐसे ऐसे भाव, विरह और प्रेम की कविता लिखना। उसके लिए जीवन का कोई आदर्श नहीं था, जीवन का कोई उद्देश्य नहीं था। और ये सारी बड़ी बड़ी बातें, भक्ति, वैराग्य, अध्यात्म या फिर दुनिया से दूर हो जाना, उसके लिए केवल कल्पना थी। उसकी सबसे ऊंची कल्पनाएं हैं। मतलब उसका उद्देश्य क्या था? भक्ति का उल्लेख नहीं करना, वैराग्य का उल्लेख नहीं करना, कोई आध्यात्मिक बातें नहीं लिखना और दुनिया से दूर रहना, यह उसकी सबसे बड़ी कल्पनाएं थी। हमारे उस कलाकार से जीवन का चरम, हमारे उस कलाकार के विचार से जीवन का चरम लक्ष्य यही है। जीवन का चरम लक्ष्य क्या है? विलासिता का वर्णन करना। उसकी दृष्टि अब इतनी व्यापक नहीं कि जीवन संग्राम में सौंदर्य का परमोत्कर्ष देखे। वो यह सोच भी नहीं सकता कि जीवन कितना संघर्षपूर्ण हो सकता है और इस जीवन के संग्राम में ही सौंदर्य है। जो स्ट्रगल है उसमें सौंदर्य है। सौंदर्य बोध इसमें इस तरह का नहीं है। उपवास और नग्नता में भी सौंदर्य का अस्तित्व संभव है, इसे कदाचित वह स्वीकार नहीं करता। तो ऐसा साहित्यकार अथवा कलाकार यह नहीं समझ सकता जो गरीब हैं, जिनको खाने को नहीं मिल रहा है, जो भूखे पेट अपना जीवन यापन कर रहे हैं, जिनके पास पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, रोटी कपड़ा और मकान की जिनके पास समस्या है, उन्हें भी साहित्य का विषय बनाया जा सकता है, उनमें भी सौंदर्य हो सकता है, उनमें भी सौंदर्य का अस्तित्व हो सकता है। ऐसा कलाकार इन चीज़ों को कभी स्वीकार भी नहीं करता। उसके लिए सौंदर्य क्या है? उसके लिए सौंदर्य सुंदर स्त्री में है, उस बच्चों वाली गरीब रूप रहित स्त्री में नहीं, जो बच्चे को खेत की मेड़ पर सुलाए पसीना बहा रही है। जैसे आपने सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता पढ़ी होगी, वह तोड़ती पत्थर। तो वह तोड़ती पत्थर में निराला जी ने वह तोड़ पत्थर तोड़ने वाली महिला के सौंदर्य का वर्णन किया, उसमें उन्होंने सौंदर्य बोध देखा, जो प्रगतिशील या प्रगतिवादी कविता है, है ना। पत्थर तोड़ने वाली महिला वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर। तो यह ऐसा साहित्यकार नहीं है। ऐसा साहित्य ये एक ऐसा साहित्यकार है कि वह सुंदर स्त्री में जो लिपस्टिक लगाई हुई है और अच्छे कपड़े पहनी हुई है।
ऐसी महिला को असुंदर समझ रहा है। तो उस उस बच्चे वाली महिला में उसमें कोई सौंदर्य नहीं है, जो बच्चे को अपने खेत की मेड़ पर सुला देती है और वह खेतों पर काम करते रहती है। उसने निश्चय कर लिया है कि रंगे होठों मतलब लिपस्टिक लगे हुए होठों, कपोलों कपोलों मतलब गाल, और भौहों में निसंदेह सुंदरता का धाम है। उसके उलझे हुए बालों, पपड़ियाँ पड़े हुए होठों और कुमलाए हुए गालों में सौंदर्य का प्रवेश कहाँ। तो कुछ साहित्यकार ऐसे भी हैं जो ऐसी कविताएं लिख रहे हैं, जो ऐसी महिलाओं के ऊपर कविताएं लिख रहे हैं जो लिपस्टिक लगाई हुई है और भौहों को भी सुंदर से सजा कर रखा हुआ है, ब्यूटी पार्लर से आई है, तो यह सुंदरता है, यह उसके कविता का उद्देश्य अथवा लक्ष्य है, का विषय है। लेकिन वो महिला जो खेतों में काम कर रही है, जिसके बाल उलझे हुए हैं, उसके होठों में गर्मी के कारण पपड़ियाँ पड़ गई हैं, जो सॉफ्ट नहीं है, अब वो कोई लिप गार्ड लगाकर काम नहीं कर रही है, और उसके जो गाल हैं कुम्हलाए हुए हैं, धूप के कारण वे उसमें चकत्ते पड़ गए हैं, तो उसमें कहाँ सौंदर्य है। पर यह संकीर्ण दृष्टि का दोष है। तो इस प्रकार ऐसे जो साहित्यकार है, कलाकार हैं, इनका दृष्टिकोण बहुत ही संकीर्ण है। अगर उसकी सौंदर्य देखने वाली दृष्टि में विस्तृति आ जाए तो यह देखेगा कि रंगे होठों और कपोलों की आड़ में अगर रूप गर्व और निष्ठुरता छिपी है, तो इन मुरझाए हुए होठों और कुम्हलाए हुए गालों के आंसुओं में त्याग, श्रम और कष्ट सहिष्णुता है। हाँ, उसमें नफासत नहीं, दिखावा नहीं, सुकुमारता नहीं। तो जब उसका दृष्टिकोण विकसित हो जाएगा तभी वह देख पाएगा कि ये जो महिला के रंगे हुए होंठ हैं, जिसमें लिपस्टिक लगा हुआ है, गालों में लाली लगी हुई है, और जो अपने रूप पर जिसमें घमंड है, जिसे अपने रूप पर घमंड है, तो उसके व्यवहार में एक निष्ठुरता है। वो सोच रही है मैं बहुत अमीर हूँ, मैं बहुत ही सुंदर हूँ, एक निष्ठुरता है, अपनी सुंदरता के प्रति घमंड है। तो यहाँ कहाँ सौंदर्य है? और जब उसका दृष्टिकोण व्यापक हो जाएगा तब वो पाएगा कि ये जो मुरझाए हुए होंठ हैं, जो खेतों पर काम करने वाली महिला है, उसके जो मुरझाए हुए होंठ हैं, कुम्हलाए हुए गाल हैं, उसमें क्या है? उसमें त्याग है, परिश्रम है, कष्ट सहिष्णुता है, कष्ट सहने की भावना है। हाँ, ये जरूर है कि उसमें नफासत नहीं है, खूबसूरता खूबसूरती उसमें नहीं है, दिखावा नहीं है, सुकुमारता भी नहीं है, वह सुकुमार नहीं है, बल्कि खेतों में काम करने वाली श्रमशील महिला है, लेकिन उसमें एक अलग तरीके का सौंदर्य है, जो जीवन का यथार्थ है, उसमें सौंदर्य बोध है। हमारी कला यौवन के प्रेम में पागल है और यह नहीं जानती कि जवानी छाती पर हाथ रखकर कविता पढ़ने, नायिका की निष्ठुरता का रोना रोने या उसके रूप गर्व और चोचलों पर सिर धुनने में नहीं है। तो अभी जो हमारे कई कवि और कलाकार क्या समझते हैं, यौवन के प्रेम में पागल हैं, जो नायिका की जवानी के प्रति पागल हैं कि वह कितनी सुंदर है, कितनी जवान है, कितनी खूबसूरत है। अरे रोमांटिक कविताएं पढ़ रहे हैं, अपनी छाती पर हाथ रखकर कविता पढ़ रहे हैं, सुंदर सुंदर कविता।
और जो नायक है वह नायिका की निष्ठुरता पर रोना रो रहा है और जो उसके रूप के घमंड पर और उसके चोंचले उठा रहा है, है ना, जैसे बाबू बाबू कर रहा है आजकल टाइम में, जैसे लड़के लोग बोलते रहते हैं बाबू बाबू, तो ऐसा इश्क और मोहब्बत के बारे में कविता लिखने का टाइम आदर्शवाद नहीं है, वो जवानी नहीं है। जवानी किसका नाम है? आदर्शवाद का, हिम्मत का, कठिनाई से मिलने की इच्छा का, आत्मत्याग का। तो जवानी ये नहीं है कि सिर्फ आप इश्क मोहब्बत करते रहें और अपने प्रेमी या प्रेमिका के प्रति दिन भर पागल रहें, उनके उनके ऊपर शायरी शायरी और कविता लिखते रहें। जवानी क्या है? आदर्शवाद का नाम है, हिम्मत का नाम है, कठिनाई, जो जीवन के जो चैलेंजेस हैं उनसे मिलने की इच्छा का, आत्मत्याग का, आत्मसंयम का नाम जवानी है। या इन्होंने इकबाल जी की एक कविता लिखी हुई है जो खालिस अरबी फारसी में लिखी हुई है, तो यहाँ पर मैं इसकी व्याख्या नहीं करूँगा, मेरे समझ से बाहर की चीज़ है। मैं ज़रा नीचे आता हूँ, ठीक है, इसको आप लोग खुद ही पढ़ लीजिएगा। और यह अवस्था उस समय पैदा होगी जब हमारा सौंदर्य व्यापक हो जाएगा, जब सारी सृष्टि उसकी परिधि में आ जाएगी। तो किसी कवि अथवा साहित्यकार का सौंदर्य जब व्यापक हो जाएगा तब क्या होगा? पूरी सारी सृष्टि उसकी परिधि में आ जाएगी, वह किसी विशेष श्रेणी तक ही सीमित ना होगा। मतलब केवल खास वर्ग जो बहुत ही अमीर हैं, जो विलासी हैं, जो अपर मिडिल क्लास हैं, उन तक ही उसका साहित्य अथवा कविता सीमित नहीं होगी, बल्कि उसकी उड़ान के लिए केवल बाग की चार दीवारी ना होगी, किंतु वह वायुमंडल होगा जो सारे भूमंडल को घेरे हुए है। तो उसका जो दृष्टिकोण जब व्यापक होता है तो चारों ओर उसको सौंदर्य के दर्शन होते हैं। मतलब उसके जब दृष्टिकोण व्यापक होता है तो पूरे संसार को वह अपना परिवार समझता है, मतलब वसुधैव कुटुंबकम की भावना उसमें जागृत होती है। तब कुरुचि हमारे लिए सह्य ना होगी, तब हम उसकी जड़ खोदने के लिए कमर कसकर तैयार हो जाएंगे। तब जो सामाजिक विडंबना है, जो शोषक जो ताकतें हैं, उसको वह बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, बल्कि वह उन्हें दूर करने के लिए जो शोषित शोषण करने वाली जो ताकतें हैं, जो समाज की विसंगता है, विसंगति है, विडंबना है, जो समाज के दलित और शोषित वर्ग शोषित वर्ग हैं, जिनके साथ निरंतर अन्याय होता है वह, तो उसे दूर करने के लिए वह कमर कसकर तैयार हो जाएगा। हम जब ऐसी व्यवस्था को सहन न कर सकेंगे कि हजारों आदमी कुछ अत्याचारियों की गुलामी करें, तभी हम केवल कागज के पृष्ठों पर सृष्टि करके संतुष्ट न हो जाएंगे, बल्कि उस विधान की सृष्टि करेंगे जो सौंदर्य, सुरुचि, आत्मसम्मान और मनुष्यता का विरोधी ना हो। और तब हम केवल ऐसे साहित्य का ही सृजन नहीं करेंगे जो शोषण मुक्त समाज की स्थापना करने के लिए प्रतिबद्ध है। हम केवल साहित्य सृजन तक ही, केवल कागज के पृष्ठों तक ही अपने आप को सीमित नहीं रखेंगे, बल्कि हम एक ऐसे समतामूलक समाज की स्थापना करेंगे जहां पर सौंदर्य, सुरुचि और आत्मसम्मान और मनुष्यता का विरोधी ना हो। एक ऐसा समाज जहां पर सभी लोग स्वाभिमान के साथ, पूरी स्वतंत्रता के साथ, पूरी आज़ादी के साथ और आत्मसम्मान के साथ अपना जीवन यापन कर पाएंगे। कोई शोषक नहीं होगा, कोई शोषित नहीं होगा।
कोई किसी की गुलामी नहीं करेगा, कोई किसी का अत्याचार बर्दाश्त नहीं करेगा। लेकिन इसके लिए हमको क्या करना होगा? समाज में क्रांति लानी पड़ेगी, आंदोलन करना पड़ेगा, ठीक है। साहित्यकार का लक्ष्य, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षाओं में पूछा जाने वाला यह प्रश्न है, प्राय परीक्षा में पूछा जाता है। साहित्यकार का लक्ष्य केवल महफिल सजाना और मनोरंजन का सामान जुटाना नहीं है, उसका दर्जा इतना ना गिराइए। वह देशभक्ति और राजनीति के पीछे चलने वाली सच्चाई भी नहीं है, बल्कि उनके आगे मशाल दिखाई दिखाती हुई चलने वाली सच्चाई है। तीनों ने बता दिया है कि साहित्यकार का उद्देश्य क्या है। साहित्यकार का उद्देश्य केवल लोगों का मनोरंजन करना नहीं है, महफिल सजाना नहीं है कि कहीं पर शायरी सुना रहे हैं, कविता सुना रहे हैं, मंच से लाखों रुपए लेकर चले जा रहे हैं। वह साहित्यकार नहीं है, उसका दर्जा इतना मत गिराइए, उसकी स्थिति इतनी बुरी नहीं है, उसका स्तर इतना मत गिराइए कि साहित्यकार का उद्देश्य लोगों का मनोरंजन करना बस है, महफिल सजाना है, बल्कि वह देशभक्ति और राजनीति के पीछे भी नहीं चलता। एक साहित्यकार कोई देशभक्ति की भावना या फिर राजनीति के पीछे चलने वाला व्यक्ति नहीं है, सच्चाई नहीं है, बल्कि उनके आगे मशाल दिखाती हुई चलने वाली सच्चाई है। मतलब जो देशभक्त लोग हैं, जो राजनीतिज्ञ हैं, वे साहित्यकार के पीछे चलते हैं, क्योंकि जो साहित्यकार होता है लोगों का मार्गदर्शन करता है, लोगों के रास्ते को आलोकित करता है, उन्हें बताता है कि क्या सही है और क्या गलत है। तो साहित्यकार का उद्देश्य अत्यंत महान होता है। साहित्यकार के माध्यम से देशभक्त पैदा होते हैं, राजनीतिज्ञ पैदा होते हैं। मतलब साहित्यकार के पास वह क्षमता है, वह शक्ति है कि वह समाज में आंदोलन पैदा कर सकता है और समाज को रोशनी दिखा सकता है और समाज में रहने वाले लोगों के पथ को आलोकित कर सकता है। हमें अक्सर यह शिकायत होती है कि साहित्यकारों के लिए समाज में कोई स्थान नहीं है, अर्थात भारत के साहित्यकारों के लिए। तो लोगों को यह शिकायत रहती है कि भारत में, हमारे देश में साहित्यकारों की कोई इज्जत नहीं है, है ना, साहित्यकारों के लिए समाज में कोई स्थान नहीं है। सभ्य देश में तो साहित्यकार समाज का सम्मानित सदस्य है और बड़े बड़े अमीर और मंत्रिमंडल के सदस्य उससे मिलने में अपना गौरव समझते हैं, परंतु हिंदुस्तान तो अभी मध्य युग की अवस्था में पड़ा हुआ है। मतलब वास्तव में जो विदेश हैं, जो हमारे डेवलप्ड कंट्रीज हैं, विकसित देश हैं, वहाँ साहित्यकारों का बहुत ज़्यादा महत्व होता है और वहाँ पर साहित्यकारों से मिलने के लिए लोग मरते रहते हैं। जो अमीर लोग हैं, मंत्रिमंडल के सदस्य हैं, उनसे मिलने में अपने आप को सम्मानित महसूस करते हैं, अपना गौरव समझते हैं। लेकिन हिंदुस्तान में साहित्यकारों की इतनी इज्जत नहीं है, इतना सम्मान नहीं है। लेकिन हमारे हिंदुस्तान में साहित्यकारों का इतना सम्मान क्यों नहीं है? आगे वे बताते हैं, यदि साहित्य ने अमीरों का याचक बनने को जीवन का सहारा बना लिया हो और उन आंदोलनों, हलचलों और क्रांतियों से बेखबर हो जो समाज में हो रही है, अपनी ही दुनिया बनाकर उसमें रोता और हंसता हो, तो इस दुनिया में उसके लिए जगह न होने में कोई अन्याय नहीं है। मुंशी प्रेमचंद जी ने बताया है कि भारत में साहित्यकारों का सम्मान क्यों नहीं मिलता, क्योंकि जो साहित्यकार हैं वे आत्म केंद्रित हैं, अपनी निजी अनुभूतियों को अभिव्यक्त करते हैं, उनको समाज से, राष्ट्र से कोई मतलब नहीं है।
उनकी अपनी ही दुनिया है जिसमें रोते हैं और हंसते हैं। अब समाज में क्या चल रहा है, क्या आंदोलन चल रहा है, क्या हलचल हो रही है, इस प्रकार की क्रांतिकारी विचारधाराएं से समाज अनुप्राणित हो रहा है, समाज के लोगों की क्या समस्याएं हैं, उनकी क्या पीड़ा है, उससे उसे कोई लेना देना नहीं है। तो ऐसे साहित्यकार को समाज में रहने की जरूरत ही नहीं है, जो अपनी अलग ही दुनिया में रहता है, अपनी दुनिया में रोता है, हंसता है। समाज के लोग, समाज और राष्ट्र में चलने वाली जो क्रांति है, जो समस्याएं हैं, जो विसंगति है, जो विडंबना है, यदि उसको कोई लेना देना नहीं है, अपने साहित्य में उसका उल्लेख नहीं करता, उनका वर्णन नहीं करता, तो उसकी दुनिया में रहने और नहीं रहने से क्या फ़ायदा है। तो इसीलिए हमारे हिंदुस्तान में साहित्यकारों को इज्जत नहीं मिलती, इनका कहना है। जब साहित्यकार बनने के लिए अनुकूल रुचि के सिवा और कोई कैद नहीं रही, जैसे महात्मा बनने के लिए किसी प्रकार की शिक्षा की आवश्यकता नहीं, आध्यात्मिक उच्चता ही काफ़ी है, तो महात्मा लोग दर दर फिरने लगे। उसी तरह साहित्यकार भी लाखों निकल आए। मतलब आज हम देखते हैं कि हर गली मोहल्ले में हमको साहित्यकार दिखाई देते हैं। इसका कारण क्या है? उसको दुनिया, दीन दुनिया से वो बेखबर है, समाज और राष्ट्र से बेखबर है। उनको अपनी निजी अनुभूतियों को लिखना है, समाज और राष्ट्र पर क्या प्रभाव पड़ेगा उससे उनको कोई लेना देना नहीं है। इसीलिए हजारों की संख्या में आपको मिल जाएंगे साहित्यकार। वैसे ही कुछ लोग महात्मा बन गए हैं। ये महात्मा बनने के लिए कोई पढ़ने लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, शिक्षा की कोई आवश्यकता नहीं है। उनको लगता है कि हम आध्यात्मिक रूप से पहुंचे हुए लोग हैं, इसलिए बहुत सारे महात्मा भी हो गए। अब ऐसे अज्ञानी महात्मा और ऐसे साहित्यकार जब बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाते हैं समाज में, तो वे दर दर भटकने लगते हैं, उनकी कोई इज्जत नहीं रह जाती। ऐसे महात्मा जिनकी कोई शिक्षा नहीं है जिनके पास, और ऐसे कवि और शायर और लेखक इनको जो अपने मन की बात लिखते हैं, दूसरों की मन की बात या समाज में क्या चल रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, तो इनकी इसी कारण से हिंदुस्तान में इज्जत नहीं रहती। इसमें शक नहीं कि साहित्यकार पैदा होता है, बनाया नहीं जाता। यहाँ पर इन्होंने बहुत बड़ी बात कही है। मुंशी प्रेमचंद जी ने क्या क्या कहा है, साहित्यकार पैदा होता है, साहित्यकार जन्मजात होता है। एक बहुत बड़ी बात इन्होंने यहाँ पर कही है, ध्यान रखिएगा। इसमें शक नहीं है कि साहित्यकार पैदा होता है, साहित्यकार इनबॉर्न होता है, लिटरेरी आर्टिस्ट इनबॉर्न होता है, पैदा ही साहित्यकार होता है, बनाया नहीं जाता। वो साहित्यकार बना बनाया नहीं जा सकता ये किसी बच्चे को हम साहित्यकार बना दें। पर यदि हम शिक्षा और जिज्ञासा के प्रकृति की इस देन को बढ़ा सकें तो निश्चय ही हम साहित्य की अधिक सेवा कर सकेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी यदि लोगों को हम शिक्षित करें, उनमें जिज्ञासा की जो प्रकृति है उस भावना को बढ़ाएं, तो निश्चित रूप से हम साहित्य की अधिक सेवा कर सकेंगे। अर्थात ऐसे साहित्य लिखा जाए जो लोगों को शिक्षित करे, जो लोगों में जिज्ञासा उत्पन्न करे, तो निश्चित रूप से ऐसा साहित्यकार एक अच्छा साहित्यकार बन सकता है और साहित्य के क्षेत्र में अधिक सेवा कर सकता है। अरस्तु और दूसरे विद्वानों ने भी साहित्यकार बनने वालों के लिए कड़ी शर्तें लगाई हैं। अरस्तु और अन्य जो विद्वान हुए हैं पाश्चात्य दर्शन के, उन्होंने कहा है कि साहित्यकार बनने के लिए कुछ शर्तें हैं।
उनकी मानसिक, नैतिक और आध्यात्मिक और भावगत सभ्यता तथा शिक्षा के लिए सिद्धांत और विधियां निश्चित कर दी हैं। मतलब जैसे बड़े बड़े विद्वान दार्शनिक में उनका कहना है कि एक साहित्यकार का मानसिक स्तर ऐसा होना चाहिए, नैतिक स्तर ऐसा होना चाहिए, आध्यात्मिक ज्ञान ऐसा होना चाहिए, फीलिंग्स और इमोशंस ऐसा होना चाहिए, उन्हें सभ्य होना चाहिए, इतना शिक्षित होना चाहिए। उन्होंने कुछ नियम कानून बना दिया, कुछ विधियां बना दी। मगर आज तो हिंदी में साहित्यकार के लिए प्रवृत्ति मात्र अलम समझी जाती है और किसी प्रकार की तैयारी की उसके लिए आवश्यकता नहीं है। लेकिन हिंदी साहित्य में क्या है, हिंदी साहित्य में ऐसा कोई नैतिक मापदंड नहीं है, कोई नियम कानून नहीं है। मतलब अपने मन की बात लिखनी है, अच्छी हो बुरी हो जैसी हो, मुझे अपनी मन की बात लिखनी है, मैं तो साहित्यकार हूँ और मुझे साहित्यकार बनने के लिए किसी प्रकार की तैयारी की आवश्यकता नहीं है। इसीलिए ऐसे साहित्यकार की हमारे हिंदुस्तान में इज्जत नहीं होती। वह राजनीति, समाजशास्त्र या मनोविज्ञान से सर्वथा अपरिचित हो, फिर भी वह साहित्यकार है। तो हमारा देश ऐसा देश है कि यदि कोई साहित्यकार है, उसको किसी भी प्रकार की राजनीतिक समझ नहीं है, समाजशास्त्र का उसको ज्ञान नहीं है, मनोविज्ञान का उसको ज्ञान नहीं है, इन सब चीज़ों का कोई ज्ञान नहीं, इनसे अपरिचित है, फिर भी वह साहित्यकार है, वह साहित्यकार बन सकता है। कुल मिलाकर यहाँ पर वो व्यंग करते हैं कि हमारे भारत में किसी प्रकार के ज्ञान की आवश्यकता नहीं है, जो चाहे वो साहित्यकार बन सकता है। साहित्यकार के सामने आजकल जो आदर्श रखा गया है उसके अनुसार यह सभी विधाएं उसका विशेष अंग बन गई हैं और साहित्य की प्रवृत्ति अहमवाद या व्यक्तिवाद तक परिमित नहीं रही, बल्कि वह मनोवैज्ञानिक और सामाजिक होता जाता है। मुंशी प्रेमचंद जी का कहना है कि वर्तमान समय में जो साहित्य लिखे जा रहे हैं, वर्तमान समय में जो साहित्य है, अब वो साहित्य मनोवैज्ञानिक तरीके से लिखे जा रहे हैं। वे साहित्य, उन साहित्यकारों को आजकल सभी चीज़ों का ज्ञान है, समाजशास्त्र का, राजनीति शास्त्र का, मनोविज्ञान का, और इसीलिए अब धीरे धीरे वह क्या है, सामाजिक होता जा रहा है। उसका साहित्य, साहित्यकार महत्वपूर्ण होता जा रहा है समाज के लिए। तो वर्तमान जो साहित्यकार है अब वह व्यक्ति को समाज से अलग नहीं देखता। इसके पहले जो उन्होंने बताया कुछ साहित्यकारों के बारे में बताया, लेकिन अब क्या है, उनके मुंशी प्रेमचंद के हिसाब से अब परिस्थितियां बदलती जा रही हैं धीरे धीरे। अब वह जो अब का जो साहित्यकार है वह व्यक्ति को समाज से अलग नहीं देखता, किंतु उसे समाज के एक अंग के रूप में देखता है। अब ऐसा साहित्यकार इसलिए ऐसा नहीं करता कि वह समाज पर हुकूमत करे, शासन चलाए, उसे अपने स्वार्थ साधन का औजार बनाए, मानो उसमें और समाज में सनातन शत्रुता है, बल्कि इसलिए कि समाज के अस्तित्व के साथ उसका अस्तित्व कायम है और समाज से अलग होकर उसका मूल्य शून्य के बराबर हो जाता है। तो अब जो साहित्यकार आ रहे हैं उनको सभी विषयों का ज्ञान है। वह व्यक्ति को समाज का एक हिस्सा मानकर चलता है, स्वयं को भी समाज का हिस्सा मानकर चलता है, ताकि वह समाज के वह जानता है कि समाज के अस्तित्व पर ही उसका स्वयं का अस्तित्व अवलंबित है, आधारित है। जिस दिन समाज का अस्तित्व खत्म हो जाएगा उस दिन साहित्यकार का भी अस्तित्व खत्म हो जाएगा। जिस दिन समाज का अस्तित्व खत्म हो जाएगा उस दिन व्यक्ति का अस्तित्व भी समाज अलग हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। इसीलिए समाज से अलग होकर कोई साहित्यकार जिंदा नहीं रह सकता।
हमें से जिन्हें अब ये बता रहे हैं कि लोगों का दायित्व क्या है, साहित्यकारों का या फिर समाज के जो पढ़े लिखे तबके हैं उनका दायित्व क्या है, क्या महत्वपूर्ण है यहाँ पर देखिएगा। हम में से जिन्हें सर्वोत्तम शिक्षा और सर्वोत्तम मानसिक शक्तियां मिली हैं, उन पर समाज के प्रति उतनी ही जिम्मेदारी भी है। हम उस मानसिक पूंजीपति को पूजा के योग्य समझेंगे जो समाज के पैसे से ऊंची शिक्षा प्राप्त कर उसे स्वार्थ साधन में लगाता है। तो मुंशी प्रेमचंद जी का कहना है कि जो समाज के जो पढ़े लिखे लोग हैं, जिनको अच्छी शिक्षा मिली हुई है, जो बड़े बड़े साहित्यकार हैं, जिनका मानसिक स्तर हमसे ज़्यादा ऊंचा है, तो उनका दायित्व है कि वे उन समाज ने उनको जो दिया है वह समाज को वे लौटाएं। उनके ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है। समाज के पैसे से ऊंची शिक्षा प्राप्त किए हैं तो उनका उद्देश्य होना चाहिए कि वे समाज को कुछ लौटा सकें, समाज के लिए कुछ कर सकें। और समाज से निजी लाभ उठाना ऐसा काम है जिसे कोई साहित्यकार कभी पसंद नहीं करेगा। तो जो भी साहित्यकार है उसको हमेशा अपने पैसा कमाने के लिए नहीं सोचना चाहिए, बल्कि उसे सोचना चाहिए कि मैं समाज के लिए क्या अच्छा कर सकता हूँ। उस मानसिक पूंजीपति का कर्तव्य है, मतलब उस ज्ञानी व्यक्ति का कर्तव्य है कि वह समाज के लाभ को अपने निजी लाभ से अधिक ध्यान देने योग्य समझे और अपनी विद्या और योग्यता से समाज को अधिक से अधिक लाभ पहुंचाने की कोशिश करे। मतलब जो बड़े बड़े साहित्यकार हैं, जो समाज के पढ़े लिखे लोग हैं, उनका उद्देश्य यह होना चाहिए कि वह अपनी ज्ञान से, अपनी योग्यता से, अपनी विद्वता से समाज को क्या लाभ पहुंचा सकता है, क्या भला कर सकता है। वह साहित्य के किसी भी विभाग में प्रवेश क्यों न करे, उसे इस विभाग से विशेषता और सब विभागों से सामान्यतः परिचय हो। चाहे वह साहित्य की किसी भी प्रकार की विधा में रचना करता हो, कविता, कहानी, गद्य, पद्य, है ना, रिपोर्ताज या फिर रेखा चित्र, कहानी, उपन्यास, कविता, गजल, गीत, जो भी लिख रहा हो, उन सबसे वह भली भांति परिचित हो और वह अन्य बातों से भी परिचित हो, ताकि वह लोगों का भला कर सके। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार सम्मेलनों की रिपोर्ट पढ़ें तो हम देखेंगे कि ऐसा कोई शास्त्रीय, सामाजिक, ऐतिहासिक, मनोवैज्ञानिक प्रश्न नहीं है जिस पर उसमें विचार विनिमय न होता हो। मतलब यहाँ मुंशी प्रेमचंद जी कहते हैं, जब इंटरनेशनल सेमिनार्स आयोजित किए जाते हैं, साहित्यकारों का सम्मेलन आयोजित किया जाता है, तो उसमें केवल साहित्य की चर्चा नहीं होती, बल्कि उसमें हमारे धार्मिक ग्रंथों का, शास्त्रों का, सामाजिक ऐतिहासिक परिस्थितियों का, मनोवैज्ञानिक प्रश्नों का भी उस पर विचार विमर्श वहाँ पर किया जाता है। इसके विरुद्ध हम अपनी ज्ञान सीमा को देखते हैं तो हमें अपने अज्ञान पर लज्जा आती है, लेकिन भारत में इस तरह का कोई सेमिनार आयोजित नहीं किया जाता, इसलिए हमको यहाँ पर शर्म आती है। हमने समझ रखा है कि साहित्य रचना के लिए आशु बुद्धि और तेज कलम काफ़ी है। मतलब हिंदुस्तानी लोग क्या समझते हैं, भारतीय लोग क्या समझते हैं <clears throat> कि साहित्य रचना के लिए जन्मजात बुद्धि होनी चाहिए और लिखने की क्षमता होनी चाहिए। तेज कलम मतलब धारदार तरीके से तेजी से लिखने की क्षमता होनी चाहिए।
पर यही विचार हमारी साहित्यिक अवनति का कारण है और यही कारण है कि साहित्यिक दृष्टिकोण से हमारा पतन हो चुका है और हमारे यहाँ कोई अच्छा साहित्य नहीं लिखा जा रहा है। हमें अपने साहित्य का मानदंड ऊंचा करना होगा जिसमें वह समाज की अधिक मूल्यवान सेवा कर सके, जिसमें समाज में उसे वह पद मिले जिसका वह अधिकारी है, जिसमें वह जीवन के प्रत्येक विभाग की आलोचना विवेचना कर सके और हम दूसरी भाषाओं तथा साहित्यों का जूठा खाकर ही संतोष न करें, किंतु खुद की, खुद भी उस पूंजी को बढ़ाएं। तो इसलिए आवश्यकता क्या है, हमको अपने साहित्य का जो मापदंड है, जो नाम्स है, जो मानदंड है, उसको हमको ऊंचा उठाने की आवश्यकता है, जिससे साहित्यकार समाज की और अधिक गंभीरता से सेवा कर सके, मूल्यवान व्यक्ति बन सके, समाज के लिए मूल्यवान सेवा प्रदान कर सके, और तभी वह हमारे समाज में सम्मान का अधिकारी होगा। इसके साहित्य के माध्यम से वह जीवन के प्रत्येक पहलू पर दृष्टिपात कर सके, उनका वर्णन और उल्लेख कर सके, उनकी आलोचना विवेचना कर सके जीवन के प्रत्येक पहलू का। और तभी और, और हमें क्या चाहिए, हम दूसरी भाषाओं से प्राप्त साहित्य का अनुवाद करके, उनका नकल करके, उनके साहित्यों का जूठा खाकर, उनका अनुकरण करके संतोष न करें, बल्कि अपनी साहित्यिक समृद्धि को बढ़ाएं, अपने साहित्य को समृद्ध करें। हमें अपनी रुचि और प्रवृत्ति के अनुकूल विषय चुन लेने चाहिए और उस विषय पर पूर्ण अधिकार प्राप्त करना चाहिए। कोई हमको टॉपिक चुन लेना है, विषय चुन लेना है और उस विषय पर हमको गंभीरता से अध्ययन करके पूर्ण अधिकार होना चाहिए, उस टॉपिक पर कमांड होना चाहिए। हम जिस आर्थिक अवस्था में ज़िंदगी बिता रहे हैं उसमें यह काम कठिन अवश्य है, पर हमारा ऊंचा आदर्श रहना चाहिए। ठीक है कि आज हमें बहुत ज़्यादा आर्थिक परेशानियां हैं, हमारा राष्ट्र गुलाम है और हम आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा सक्षम नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी हमारा आदर्श हमेशा ऊंचा रहना चाहिए। हम पहाड़ की चोटी तक ना पहुंच सकेंगे तो कमर तक तो पहुंच ही जाएंगे, जो जमीन पर पड़े रहने से कहीं अच्छा है। ठीक है कि हम पूरी तरह से सफल नहीं हो पाएंगे, लेकिन जो हमारा यह जो प्रयास है वह प्रयास भी स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा। हमारा नाम उन लोगों में लिखा जाएगा जिन्होंने समाज और राष्ट्र को अच्छा करने के लिए प्रयास किया। भले ही हम सफल ना हो, थोड़ा सा सफल हों, लेकिन यह बिल्कुल भी काम ना करने से अच्छा है कि हम थोड़ा बहुत कुछ कर गुजरें। अगर हमारा अंतर प्रेम की ज्योति से प्रकाशित हो और सेवा का आदर्श हमारे सामने हो तो ऐसी कोई कठिनाई नहीं जिस पर हम विजय प्राप्त न कर सकें। यदि हमारे अंतःकरण में मानव मात्र के प्रति प्रेम हो, हमारा जीवन, हमारा मन, हमारा अंतर्मन मानव मात्र के प्रति प्रेम की ज्योति से प्रकाशित हो और लोगों की सेवा करने का जो हमारा आदर्श है वह हमारे सामने हो, तो हमारे सामने ऐसी कोई कठिनाई कठिनाई नहीं आएगी जिस पर हम विजय प्राप्त नहीं कर सकेंगे।
लेकिन उन लोगों को यह साहित्य से दूर रहने के लिए बोलते हैं जिन्हें धन वैभव प्यारा है। साहित्य मंदिर में उनके लिए स्थान नहीं है। जिनके लिए पैसा ही सर्वप्रमुख है, जिनको धन चाहिए, पैसा चाहिए, तो साहित्य का क्षेत्र उनके लिए नहीं है। यहाँ तो उन उपासकों की आवश्यकता है जिन्होंने सेवा को ही अपने जीवन की सार्थकता मान लिया है, मान लिया हो, जिनके दिल में दर्द की तड़प हो और मोहब्बत का जोश हो। तो साहित्यकार किसे बनना चाहिए? ऐसे लोगों को साहित्यकार बनना चाहिए जिन्होंने लोगों की सेवा करने को ही, समाज की सेवा करने, राष्ट्र की सेवा करने को ही अपने जीवन की सार्थकता मान लिया है। जिनके दिल में लोगों के दर्द को महसूस करने की क्षमता हो, जिनके दिल में लोगों की पीड़ा को देखकर कसक उठती हो, जिनमें दर्द हो, दर्द की तड़प हो और लोगों के प्रति मोहब्बत हो, ऐसे लोगों को साहित्य के क्षेत्र में आना चाहिए। अपनी इज्जत तो अपने हाथ है। अगर हम सच्चे दिल से समाज की सेवा करेंगे तो मान, प्रतिष्ठा और प्रसिद्धि सब हमारे पाँव चूमेगी। फिर मान प्रतिष्ठा की चिंता हमें क्यों सताए? तो वो कहते हैं भारत के साहित्यकारों को अपनी प्रतिष्ठा की चिंता करने की जरूरत नहीं है, अपने सम्मान की चिंता करने की जरूरत नहीं है। यदि आप दिलो दिमाग से समाज की सेवा करेंगे तो आपकी मान और प्रतिष्ठा और प्रसिद्धि सब आपके कदम चूमेगी। फिर इसलिए हमको इसके लिए चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप अच्छा करेंगे तो समाज निश्चित रूप से आपको सम्मान देगा। और उसके न मिलने से हम निराश क्यों? और यदि हमको सम्मान न मिले तो भी हमको निराश होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमको निस्वार्थ भाव से सेवा करनी है। यदि कोई स्वार्थ लेकर आप सेवा करते हैं तब तो वह सेवा ही नहीं हुआ। सेवा में जो आध्यात्मिक आनंद है वही हमारा पुरस्कार है। जब किसी की सेवा करने पर आपको जो संतुष्टि मिलती है वही आपका आध्यात्मिक आनंद है, वही हमारा पुरस्कार है। हमें समाज पर अपना बड़प्पन जताने, उस पर रोब जमाने की हवस क्यों? हमारे अंदर यह इच्छा नहीं होनी चाहिए कि हम आपसे बेहतर हैं, आपसे बड़े हैं और लोगों पर हम रोब जमाएंगे कि मैं बहुत बड़ा साहित्यकार हूँ, मैं बहुत अच्छा लिखती हूँ। ऐसी इच्छा हमारे अंदर नहीं होनी चाहिए। दूसरों से दूसरों से ज़्यादा आराम के साथ रहने की इच्छा भी हमें क्यों सताए? मतलब हम साहित्यकार हैं तो इसका मतलब यह है कि हम दूसरों से बेहतर हैं, हमको बहुत आराम से रहना है, दूसरों से ज़्यादा लग्जरी लाइफ लीड करनी है, इसकी चिंता भी हमको नहीं होनी चाहिए। हम अमीरों की श्रेणी में अपनी गिनती क्यों कराएं? हमारे अंदर ये इच्छा नहीं होनी चाहिए कि हम भी अमीर कहलाएं समाज में, हमारे पास बहुत ज़्यादा पैसा हो। हम तो समाज के झंडा लेकर चलने वाले सिपाही हैं और सादी ज़िंदगी के साथ ऊंची निगाह हमारे जीवन का लक्ष्य है। मतलब एक साहित्यकार का उद्देश्य क्या होना चाहिए? सादा जीवन, उच्च विचार होना चाहिए और वह लोगों को रास्ता दिखाते हुए चलने वाला व्यक्ति है, वह पायनियर है, वह नेता है। जो आदमी सच्चा कलाकार है वह स्वार्थमय जीवन का प्रेमी नहीं हो सकता। मतलब जो सच्चा कलाकार है उसके जीवन में कोई स्वार्थ नहीं रहता, वह कला का सृजन करता है निस्वार्थ भाव से। उसे अपनी मना तुष्टि के लिए दिखावे की आवश्यकता नहीं, उसे तो उसे घृणा होती है। वह तो इकबाल के साथ करता है। मतलब जो सच्चा कलाकार होता है, जो सच्चा कवि होता है, जो सच्चा साहित्यकार होता है, उसे अपनी मानसिक संतुष्टि के लिए, अपने सुख के लिए, अपनी संतुष्टि के लिए किसी बाहरी दिखावे की आवश्यकता नहीं होती, वह उससे घृणा करता है। इन्होंने इकबाल जी की यहाँ पर कुछ शेर उन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर मैं इस पर ज़्यादा जोर नहीं डालूंगा।
अब ये कि हमारी परिषद ने कुछ इस प्रकार के सिद्धांतों के साथ कर्म क्षेत्र में प्रवेश किया है। मतलब ये बता रहे हैं कि अब जो जो सम्मेलन हो रहा है उसमें क्या निर्णय लिया जाना चाहिए, तो क्या क्या सिद्धांत होने चाहिए। साहित्य का शराब कबाब और राग रंग का मुखापेक्षी बना रहना उसे पसंद नहीं है। मतलब साहित्य ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें शराब, शबाब और कबाब इन तीनों का उल्लेख हो, यह उसको पसंद नहीं है कि वह उस ओर देखे जिसमें शराब, शबाब और कबाब का उल्लेख हो, जिसमें राग रंग हो। वह उसे उद्योग और कर्म का संदेश वाहक बनाने का दावेदार है। मतलब साहित्य कैसा होना चाहिए? साहित्य जो हमको काम करने का, कुछ उद्योग करने का, परिश्रम करने का, कर्म करने का संदेश दे, ऐसा साहित्य होना चाहिए। उसे भाषा से बहस नहीं, आदर्श व्यापक होने से भाषा अपने आप सरल हो जाएगी। उसे भाषा से कोई परहेज नहीं है, उसकी भाषा हिंदी भी हो सकती है, उर्दू भी हो सकती है, इसमें कोई विरोधाभास नहीं है। यदि कोई भाषा जो है व्यापक हो जाती है, कोई आदर्श भाषा है, परिमार्जित भाषा है, अच्छी भाषा है जो व्यापक है, आप अधिक से अधिक उस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, तो वह भाषा अपने आप में सरल हो जाती है। भाव सौंदर्य बनाव श्रृंगार से बेपरवाही दिखा सकता है। मतलब यहाँ पर क्या होना चाहिए, आप अलंकारों और उसके प्रयोग के ऊपर ज़्यादा ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रहें, बल्कि भावनाओं को महत्व दें, विचारों को ज़्यादा महत्व दें, कोई ज़्यादा सजाने संवारने पर ना लगे रहें, बल्कि साहित्य कैसा होना चाहिए जिसमें भावनाओं और विचारों की अभिव्यक्ति अच्छे ढंग से की जाए, न कि आपको उसको सजाना संवारना है। जो साहित्यकार अमीरों का मुंह जो होने वाला है वह रईसी रचना शैली स्वीकार करता है, जो जनसाधारण का है वह जनसाधारण की भाषा में लिखता है। कुछ साहित्यकार ऐसे होते हैं जो अमीरों के ऊपर आश्रित हैं, तो उनके मन मुताबिक उस प्रकार की भाषा का प्रयोग करेंगे, और जो आम जनता के लिए जो साहित्य लिखा जा रहा है वह आम जनता की भाषा को महत्व प्रदान करता है। हमारा उद्देश्य देश में ऐसा वायुमंडल उत्पन्न कर देना है जिसमें अभिष्ट प्रकार का साहित्य उत्पन्न हो सके और पनप सके। मतलब हमको राष्ट्र में एक ऐसे वातावरण का निर्माण करना करना है जिसमें ऐसे साहित्यकार साहित्य का सृजन करें जिसकी अभी आवश्यकता है। जो शोषण मुक्त समाज की स्थापना करना चाहते हैं, तो हमको ऐसे साहित्यकारों के सृजन के लिए, ऐसे साहित्यकारों के लिए हमको वातावरण तैयार करना होगा। हम चाहते हैं कि साहित्य केंद्र में हमारी परिषदें स्थापित हों और वहाँ साहित्य की रचनात्मक प्रवृत्तियों पर नियम पूर्वक चर्चा हो, निबंध पढ़े जाएं, बहस हो, आलोचना प्रत्यालोचना हो, तभी वह वायुमंडल तैयार होगा, तभी साहित्य में नए युग का आविर्भाव होगा। तो आइए हम सब मिलकर यह प्रयास करें कि ऐसे बहुत सारे हम साहित्यिक केंद्रों की स्थापना करें, बहुत सारे परिषदों का गठन करें अलग अलग जगह पर, प्रगतिशील साहित्य परिषद का, ताकि वहाँ पर हम मिलजुल कर चर्चा कर सकें कि किस किन प्रवृत्तियों पर हमको साहित्य लिखना है। जहाँ लोग अपना नियम पढ़ें, नियम पूर्वक वहाँ पर विचार विमर्श करें, चर्चा करें, बहस करें, आलोचना प्रत्यालोचना करें, तभी हम एक ऐसे वातावरण का सृजन कर पाएंगे जो शोषण मुक्त समाज की स्थापना की दिशा में बहुत ही महत्वपूर्ण कदम होगा और तभी एक नए युग का आविर्भाव होगा साहित्य के क्षेत्र में।
हम हर एक सूबे में, मतलब प्रत्येक राज्य में, हर एक जबान में, सभी भाषाओं में ऐसी परिषदें स्थापित करना चाहते हैं जिनमें हर एक भाषा में हम अपना संदेश पहुंचा सकें। तो केवल हमको हिंदी और उर्दू तक ही सीमित नहीं रहना है, बल्कि हमारे राष्ट्र में जितनी भी भाषाएं बोली जाती हैं, समझी जाती हैं, लिखी जाती हैं, सभी भी में हमको ऐसी परिषदें स्थापित करना है, प्रगतिशील साहित्य परिषद स्थापित करना है, ताकि इन सभी भाषा में हम अपना संदेश पहुंचा सकें। यह समझना भूल होगी कि यह हमारी कोई नई कल्पना है। नहीं, देश के साहित्य सेवियों के हृदयों में सामुदायिक भावनाएं विद्यमान हैं। ऐसा नहीं कि आज हमारा यह सम्मेलन हो रहा है प्रगतिशील साहित्य पर, ये जो सम्मेलन हो रहा है प्रगतिशील साहित्य संघ का, तो ऐसा नहीं है कि यह पहली बार ऐसी विचारधारा हमने सामने रखी है, बल्कि ऐसी विचारधारा पहले से हमारे देश में विद्यमान है। मतलब ऐसा नहीं है कि हम प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कर रहे हैं तब हम ये नई विचारधारा को जन्म दे रहे हैं। यह विचारधारा मतलब हमारे देश के सभी साहित्य प्रेमियों में बरसों से विद्यमान है। भारत की हर एक भाषा में इस विचार के बीज प्रकृति और परिस्थिति ने पहले से बो रखे हैं। जगह जगह उसके अंकुर भी निकलने लगे हैं। उसको सींचना एवं उसके लक्ष्य को पुष्ट करना हमारा उद्देश्य है। तो इस प्रगतिशील लेखक संघ का उद्देश्य क्या है? तो इस प्रकार की जो विचारधारा है, शोषण मुक्त समाज की जो विचारधारा है, जो लोगों की विसंगति और विडंबना विडंबना को दूर करने की जो विचारधारा है, जो मानवतावादी विचारधारा है, ऐसी परिस्थितियों इनके बीज पहले से सभी भाषाओं में, सभी प्रांतों में विद्यमान है और धीरे धीरे उस बीज से अंकुर भी निकलने लगा है। लेकिन हमको क्या करना है? इसको सींचना है अच्छे विचारों से, और हमको अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए इनको अनुकूल माहौल प्रदान करना है। हम साहित्यकार में कर्म शक्ति का अभाव है, मतलब साहित्यकार में विचार तो बहुत हैं, लेकिन वे उन्हें अमली जामा नहीं बना पा रहे हैं, काम नहीं कर पा रहे हैं। यह कड़वी सच्चाई है और हम उसकी ओर से आंखें बंद नहीं कर सकते। अभी तक हमने साहित्य का जो आदर्श अपने सामने रखा था उसके लिए कर्म की आवश्यकता न थी, कर्मा भाव ही उसका गुण था, क्योंकि अक्सर कर्म अपने साथ पक्षपात और संकीर्णता भी लाता है। मतलब अभी तक जो साहित्य लिखा जा रहा था उसमें क्या था, कर्म का आदर्श सामने नहीं रखा गया था, मतलब काम करना जरूरी नहीं था क्योंकि अभी साहित्य मनोरंजन के लिए था। लेकिन अब जब हम कर्म की ओर उन्मुख होते हैं तो कर्म करने के साथ पक्षपात भी आता है, संकीर्णता भी आता है। किसी को कुछ लगेगा अच्छा लगेगा, किसी समुदाय को कोई अच्छा नहीं लगेगा। अगर कोई आदमी धार्मिक होकर अपनी धार्मिकता पर गौर करे तो इससे कहीं अधिक अच्छा है कि वह धार्मिक ना होकर खाओ पियो मौज करो का ख्याल हो। यदि कोई व्यक्ति बोलता है कि मैं धार्मिक हूँ और वह अपने धर्म पर गर्व करता है, दूसरों को यदि वह देखता है कि यह अपमानित करता है, दूसरों को घृणा की दृष्टि से देखता है, दूसरे धर्मावलंबी को, तो ऐसा व्यक्ति का धार्मिक ना होना ही अच्छा है। अब खाओ पियो ऐश करो, लेकिन आप सोचोगे कि मेरा धर्म अच्छा है और दूसरे का धर्म बेकार है, ऐसा मत करो। ऐसा स्वच्छंदताचारी तो ईश्वर की दया का अधिकारी हो भी सकता है।
पर धार्मिकता का अभिमान करने वाले के लिए इसकी संभावना नहीं है। मतलब धार्मिक व्यक्ति में किसी भी प्रकार का अभिमान नहीं होना चाहिए, किसी प्रकार का घमंड और गर्व नहीं होना चाहिए और दूसरे धर्मावलंबियों को कभी घृणा की दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। तो जो व्यक्ति खाता पीता ऐश करता है उसके ऊपर तो ईश्वर का दया हो भी जाए, ईश्वर कृपा भी कर दे, लेकिन जो व्यक्ति अपनी धार्मिकता का घमंड रखता है कि मैं इस धर्म का अनुयायी हूँ, मेरा धर्म दूसरे से बेहतर है, उसके लिए तो ईश्वर की कृपा का कोई गुंजाइश ही नहीं है। जो हो जब तक साहित्य का काम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षा में पूछा जाने वाला है ना ये जो है जो है जो जब तक साहित्य का काम केवल मन बहलाव का सामान जुटाना, केवल लोरियां गा गा कर सुलाना, केवल आंसू बहाकर जी हल्का करना था, तब तक उसके लिए कर्म की आवश्यकता न थी। तो जब तक इस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था जो केवल मनोरंजन के लिए लिखा जा रहा था, जो केवल बच्चों की लोरियां जिसमें लिखी जा रही थी, जिसमें इश्क मोहब्बत की शायरी की जा रही थी, कविता लिखी जा रही थी, जो काल्पनिक कहानियां उपन्यास वगैरह लिखे जा रहे थे, तब इस प्रकार के कर्म की आवश्यकता नहीं थी, कोई काम करने की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि तब साहित्य केवल मनोरंजन का साधन था। वह एक दीवाना था जिसका गम दूसरे खाते थे। मतलब एक ऐसे दीवाना के बारे में साहित्य लिखा जाता था जिसके पढ़कर और सुनकर हमारी आंखों से आंसू निकल जाते थे। तो वह पुराना दौर था, मगर हम साहित्य को केवल मनोरंजन और विलासिता की वस्तु नहीं समझते। हमारे साहित्य की कसौटी पर वही साहित्य खरा उतरेगा, ऐसा साहित्य जिसका संबंध केवल मनोरंजन से है, विलासिता से है, तो ऐसा साहित्य हमें नहीं चाहिए। बल्कि हमारे साहित्य की कसौटी क्या है? हमारे साहित्य पर की कसौटी पर वही साहित्य खरा उतरेगा जिसमें उच्च चिंतन हो, उदात्त चिंतन हो, बड़ी बड़ी बातें कही गई हों, जिसमें लोगों में नैतिकता और आध्यात्मिकता का विकास हो, स्वाधीनता का भाव हो, स्वतंत्रता का भाव हो, सौंदर्य का सार हो, जिसको पढ़कर लोगों में सौंदर्य बोध जागृत हो, सृजन की आत्मा हो, कुछ उसके अंदर सार्थक चीजों का सृजन हो, जीवन की सच्चाइयों का प्रकाश हो, जो यथार्थ पर आधारित हो, जो हमें गति, संघर्ष और बेचैनी पैदा करे, मतलब जो हमारे अंदर एक झंझावात पैदा करे कुछ कर गुजरने के लिए ना, जिंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने के लिए, समाज में जो व्याप्त परिस्थितियां हैं उसको बदलने के लिए, क्रांति के लिए, सृजन के लिए, संघर्ष के लिए जो बेचैनी पैदा करे, वह हमारे साहित्य की कसौटी में खरा उतरता है। ऐसा साहित्य जो हमको सुलाए नहीं, क्योंकि और ज़्यादा सोना मृत्यु का लक्षण है। मतलब हमें ऐसा साहित्य नहीं चाहिए जो हमारा मनोरंजन करे, हमारे दिमाग को शांत करे, बल्कि हमको ऐसा साहित्य चाहिए जो हमारी ज़िंदगी में बेचैनी और झंझावात पैदा करे, जो समाज की जो विसंगति है, जो विडंबना है, उसको दूर करने के लिए प्रेरित करे, जो शोषण मुक्त समाज की स्थापना के प्रति हमें अग्रसर करे, क्योंकि अब ज़्यादा सोना मृत्यु का लक्षण है।
तो 1936 में उन्होंने यह दिया था, यह भाषण, जिसको हम निबंध के रूप में पढ़ते हैं। और लखनऊ में जो प्रगतिशील लेखक संघ का जो पहला अधिवेशन हुआ था तो 1936 में मुंशी प्रेमचंद जी ने यह भाषण दिया था। तो मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि इन दोनों भागों को आपने भली भांति समझ लिया होगा। यदि मेरे दोनों लेक्चर आपको अच्छे लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। साथ ही यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलें। मैंने छोटा सा विनम्र प्रयास किया है और आशा करता हूं कि आप लोगों को यह बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।